Hello everyone, welcome back to your favourite YouTube channel Educational Hix. My name is Prem Pandey और आज हम पढ़ने वाले हैं Class 9 का chapter number 2 The Sound of Music. Chapter number 1 the fun they had Beehive book से मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है, अगर नहीं देखा तो यार इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से जाके देख लेना। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज रेड बटन दबाओ और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। चलो स्टार्ट करते हैं लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन। अब देखो ये पूरा चैप्टर दो पार्ट में डिवाइडेड है, मतलब पहला पार्ट हमारा Evelyn Glennie के बारे में है, ये भी बायोग्राफी है, मतलब किसी की गाथा है, किसी पर्सन के बारे में बताया गया है। और दूसरा पार्ट भी एक बायोग्राफी है और वो किसकी है, बिस्मिल्लाह खान की है। तो चलिए शुरू करते हैं part 1। Evelyn Glennie listens to sound without hearing it. Evelyn Glennie आवाज को सुन लेती थी बिना सुने, मतलब वो बहरी थी फिर भी वो आवाज को सुन लेती थी। कैसे ऐसे हुआ ये हम पूरा चैप्टर में पढ़ेंगे। बिफोर you read, आपको पढ़ने से पहले कुछ जान लेना चाहिए। God may have taken her hearing, God ने भले ही Evelyn Glennie की सुनने की क्षमता ले ली हो, but he has given her back something extraordinary. लेकिन गॉड ने Evelyn Glennie को कुछ और भी अच्छा दे दिया था। What we hear, जो हम सुनते थे, सी फील्स, जो हम सुनते थे वो महसूस करती थी, क्योंकि उस वो सुन नहीं पाती थी ना। फार मोर डीपली, हमसे कहीं गहराई से वो सुनती थी, देन एनी ऑफ अस, हम लोग जितना सुनते हैं उससे कहीं गहराई से वो महसूस कर सकती थी आवाज को। That is why she express music so beautifully, और यही कारण था कि वो संगीत को इतने ब्यूटीफुली, इतने अच्छे तरीके से एक्सप्रेस कर पाती थी, दिखा पाती थी लोगों को। Read the following account of a person who fought against a physical disability and made her life a success story. अब हम एक ऐसे इंसान के बारे में, एक ऐसी लेडी के बारे में पढ़ेंगे जो कि अपने शारीरिक अक्षमताओं, मतलब शारीरिक अपंगता से आगे बढ़कर अपनी जिंदगी को एक सक्सेस स्टोरी बना ली, एक विजयी गाथा बना लिया। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला पैराग्राफ, रश आवर क्राउड, कैसा सीन था? रश आवर मतलब ऐसे कह सकते हो सुबह का टाइम था, ठीक है, और जो भीड़ थी वो धक्का मुक्की कर रही थी, जोसल कर रही थी for position on the underground train platform. Underground platform पे एक ट्रेन खड़ी थी। अंडरग्राउंड प्लेटफॉर्म का मतलब थोड़ा सा जमीन के नीचे एक प्लेटफॉर्म था, वहां पर एक ट्रेन खड़ी थी और लोग उसी पे, उसी ट्रेन में बैठने के लिए धक्का मुक्की कर रहे थे। अ स्लाइट गर्ल, एक छोटी सी पतली सी लड़की, looking younger than her 17 years, जो कि अपने 17 साल से भी छोटी लग रही थी, वॉज नर्वस, वो डरी हुई थी, थोड़ा सा घबराई हुई थी, एट एक्साइटेड, लेकिन कहीं ना कहीं वो उत्सुक भी थी, as she felt the vibrations of the approaching train.
हालांकि वो सुन नहीं पाती थी, फिर भी जब कोई भी आवाज़ उसकी तरफ आती थी ना, तो वो महसूस कर सकती थी उस साउंड के वाइब्रेशंस को, उस साउंड के कंपन को, ठीक है। तो जैसे ही ट्रेन उसकी तरफ हॉर्न बजाते हुए आ रही थी, वो महसूस कर पा रही थी उस हॉर्न को और थोड़ा सा घबरा जा रही थी, लेकिन एक्साइटेड भी थी वो। It was her first day at the prestigious Royal Academy of Music. ये Evelyn Glennie का पहला दिन था बहुत ही फेमस स्कूल में, बहुत ही फेमस म्यूजिक के स्कूल में। स्कूल का नाम था रॉयल एकेडमी इन लंदन, जो कि कहां पर था? लंदन में था। And daunting enough for any teenager fresh from a Scottish farm. और ना कि केवल ये पहला दिन था Evelyn Glennie का, बल्कि ये डॉन्टिंग भी था, Evelyn Glennie के लिए डरावना भी था। कोई भी 17-18 साल का टीनेजर, 17-18 साल का बच्चा होगा जो कि स्कॉटिश फॉर्म मतलब स्कॉटलैंड के गांव से नया नया आई है और उसे जाना है लंदन, तो कोई भी डर जाएगा। But this aspiring musician faced a bigger challenge than most. लेकिन इस म्यूजिक को सीखने की इच्छा रखने वाली, एस्पायरिंग म्यूजिशियन मतलब who wanted to become musician, इस Evelyn Glennie ने ना फेस्ड अ बिगर चैलेंज, उन्होंने इस कठिनाई से भी कहीं बड़ी कठिनाई का सामना किया है। जैसे कि she was profoundly deaf, वो बहुत ही बुरी तरीके से बहरी थी, मतलब बिल्कुल सुन नहीं पाती थी। दूसरा पैराग्राफ स्टार्ट करते हैं। Evelyn Glennie's loss of hearing had been gradual, और Evelyn Glennie के जो सुनने की क्षमता थी वो धीरे धीरे गई थी। Her mother remembers, Evelyn Glennie के माँ को आज भी याद है, नोटिसिंग समथिंग वॉज रॉन्ग, जब उनकी माँ ने सबसे पहली बार ध्यान दिया था कि कुछ तो गलत है। When the 8 years old Evelyn was waiting to play the piano, जब 8 साल की Evelyn Glennie इंतजार कर रही थी, लोग उसे बुला रहे थे कि Evelyn आओ पियानो बजाओ, लेकिन फिर भी वो इंतजार कर रही थी। और Evelyn Glennie के माँ का क्या कहना था, वो डबल इन्वर्टेड कॉमा में लिखा गया है कि दे कॉल्ड हर नेम, उनकी माँ का कहना था कि उन्होंने Evelyn Glennie का नाम बुलाया, बट she didn't move, लेकिन Evelyn Glennie वहां से हिली डुली नहीं। I suddenly realised, I suddenly realised, मुझे अचानक महसूस हुआ कि शी हैड नॉट हर्ड, कि Evelyn Glennie ने सुना नहीं। सेज इजाबेल ग्लेनी, और ये कौन कहता है? Evelyn Glennie की माँ Isabel Glennie. For quite a while Evelyn managed to conceal her growing deafness. कुछ समय के लिए तो Evelyn ने, अ, कैसे कैसे संभाल लिया, छुपा लिया। कंसील का मतलब छुपा लिया अपनी बढ़ती हुई बहरेपन को अपने दोस्तों से और अपने टीचर्स से कुछ दिन तक तो इसने छुपा लिया। But by the time she was 11, her marks had deteriorated. लेकिन जैसे ही वो 11 साल की हुई, जो उसके नंबर थे सब्जेक्ट्स में वो डेटोरिएट हो गए, मतलब गंदे हो गए, कम आने लगे marks. And her head mistress, और तब Evelyn Glennie की जो प्रिंसिपल थी उन्होंने Evelyn Glennie के माता पिता से, पेरेंट्स से कहा कि इसे एक स्पेशलिस्ट के पास ले जाएं, किसी बहरे डॉक्टर के पास ले जाएं, मतलब बहरे डॉक्टर नहीं, ऐसा डॉक्टर जो बहरों का इलाज करता हो, ठीक है। It was then discovered, और तभी पाया गया था कि that her hearing was severely impaired, कि जो Evelyn Glennie की सुनने की क्षमता है ना वो बहुत बुरी तरीके से खराब हो गई है, as a result of gradual nerve damage, क्योंकि उनके कान का एक जो नस था ना वो खराब हो चुका था, डैमेज हो चुका था। They were advised that she should be fitted with hearing aids, और उनके माता पिता को ये सलाह दी गई कि Evelyn Glennie को फिट किया जाना चाहिए, उसके कान में हियरिंग एड्स लगाया जाना चाहिए। हियरिंग एड्स का मतलब आपने देखा होगा एक ईयरफोन के जैसे कुछ होता है जो जो लोग बहरे होते हैं उन्हें दिया जाता है ताकि वो सुन सकें, तो उसी को हम हियरिंग एड्स कहते हैं। तो उनके माता पिता को बताया गया कि Evelyn Glennie को हियरिंग एड्स लगा दिए जाएं and sent to a school for the deaf, और बहरे लोगों के स्कूल में भेजा जाए जहां पर बहरे बहरे बच्चों को पढ़ाया जाता है। एवरीथिंग सडनली लुक्ड ब्लैक, अचानक से सब कुछ अंधेरा पड़ गया। Evelyn ने कहा कि जब मैंने ये सब कुछ सुना मेरी जिंदगी अंधेरे सी लगने लगी थी मुझे। थर्ड पैराग्राफ पढ़ते हैं। But Evelyn was not going to give up, लेकिन Evelyn Glennie ने छोड़ा नहीं। She was determined to lead a normal life, उन्होंने प्रतिज्ञा कर चुकी थी कि वह एक सामान्य जिंदगी जिएंगी and pursue her interest in music, और अपना जो इंटरेस्ट है, अपना जो रुचि है ना कि म्यूजिक सीखने का, वही करेंगी, वो अपनी लाइफ में वो म्यूजिक ही सीखेंगी चाहे कुछ भी हो जाए। One day she noticed a girl playing a xylophone. एक दिन की बात है, Evelyn Glennie ने अपने स्कूल में एक लड़की को देखा जो कि जाइलोफोन बजा रही थी। जाइलोफोन कुछ ऐसा होता है जैसा आपको बगल में दिख रहा है, दिख रहा है ना, वो जो दो स्टिक है फिर लकड़ी जैसा कुछ बना है उस पर बजाते हैं, तो ये है जाइलोफोन। तो Evelyn Glennie ने अपने स्कूल में एक लड़की को जाइलोफोन बजाते हुए देखा एंड डिसाइडेड that, और तभी इसने फैसला कर दिया था कि she wanted to play it too, कि Evelyn Glennie भी इस जाइलोफोन को बजाएगी। Most of the teachers discouraged her, उसके ज़्यादातर टीचर्स ने कहा कि नहीं नहीं तुमसे नहीं होगा, डिस्करेज किया क्योंकि वो सुन नहीं सकती थी। बट परक्यूशनिस्ट रॉन फॉर्ब्स, लेकिन वहीं पर एक व्यक्ति था जिसका नाम था रॉन फॉर्ब्स। वो क्या था? वो परक्यूशनिस्ट था, मतलब वो बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट्स को बजा सकता था, ठीक है। स्पॉटेड हर पोटेंशियल, उसने, उस व्यक्ति ने Evelyn Glennie की क्षमता को पहचान लिया, स्पॉट कर लिया। He began by tuning two large drums, और रॉन फॉर्ब्स ने सबसे पहले क्या किया, दो बड़े बड़े ड्रम को क्या किया, ट्यून किया डिफरेंट नोट्स में, मतलब जो एक ड्रम था उसका जो सुर था, ताल था, उसको थोड़ा धीमा रखा और एक का एक जो ड्रम था उसका सुर ताल थोड़ा हाई रखा उसने, ठीक है। उसके बाद क्या किया, don't listen through your ears he would say. वो कहते थे कि Evelyn Glennie अपने कानों से मत सुनो, try to sense it some other way, कहीं और से महसूस करने की कोशिश करो। सेज इवलान। इवलान बताती हैं कि जो उनके टीचर थे रॉन फॉब्स, वो कहते थे कि अपने कानों से मत सुनो बल्कि कहीं और से महसूस करने की कोशिश करो। Suddenly I realised I could feel the higher drum from the waist up. Evelyn Glennie बताती हैं कि अचानक से मैंने महसूस किया कि वो ड्रम जिसका सुरताल थोड़ा हाई था उसको मैं अपने वेस्ट अप, कमर के ऊपर वाले हिस्से में महसूस कर सकती हूं, एंड द लोअर वन, और वो ड्रम जिसका सुरताल थोड़ा धीमा था उसको वो कमर के नीचे वाले हिस्से में महसूस कर सकती थी। Forbes repeated the exercise. Ron Forbes नामक वो व्यक्ति Evelyn Glennie को बार-बार यही एक्सरसाइज करवाता था। And soon Evelyn discovered that she could sense certain notes in different parts of her body. और, और आखिरकार इवलान ने ये पाया कि वो महसूस कर सकती हैं अलग-अलग सुर और ताल को अपने बॉडी के अलग-अलग हिस्से से, ठीक है। I had learn to open my mind and body to sounds and vibrations. और फिर Evelyn Glennie ने कहा कि मैं अपने, अ, जो साउंड था, जो आवाज़ था ना, उसको मैं, उसके लिए मैं अपना माइंड, मन और अपना शरीर खुला रखती थी कि कहीं से भी आवाज़ आए ताकि मैं उसे महसूस कर सकूं। The rest was sheer determination and hard work. और बाकी काम किसने कर दिया? दृढ़ निश्चयता, मतलब बहुत ही निश्चय कर लिया था उसने। सीयर का मतलब बहुत ही एकदम वो अटिल थी कि नहीं मुझे ये करना है तो करना है। एंड हार्ड वर्क और कड़ी मेहनत ने बाकी काम कर दिया। चौथा paragraph, she never looked back from that point onwards. और उसके बाद से Evelyn Glennie ने कभी भी पीछे मुड़कर नहीं देखा। She toured the United Kingdom with a youth orchestra. और वो यूके भी गई, इंग्लैंड भी गई अपने नए नए ऑर्केस्ट्रा के साथ। ऑर्केस्ट्रा क्या होता है? एक ग्रुप ऑफ म्यूजिशियंस होता है जिसमें कुछ बजाते हैं, कोई गाता है। ऑर्केस्ट्रा आप जानते ही हो, हमारी शादियों में आता है, ठीक है। एंड बाय द टाइम, और जब तक वो 16 साल की होती, she had decided to make music her life. उन्होंने फैसला कर लिया था कि वो संगीत को ही अपना जीवन बनाएंगी, मतलब वो संगीत ही सीखेंगी अपनी पूरी लाइफ में और उसको ही परफॉर्म करेंगी। She auditioned for the Royal Academy of Music. उन्होंने ऑडिशन दिया लंदन के सबसे बड़े संगीत के स्कूल में जिसका नाम था Royal Academy, and scored one of the highest marks in the history of the academy. और पूरे स्कूल के इतिहास में सबसे ज्यादा नंबर पाने वाली महिला बन गई Evelyn Glennie. She gradually moved from orchestral work to solo performance. और वो धीरे-धीरे जो, अ, लोगों के साथ एक ग्रुप बना के गाती थी उसको छोड़कर वो अकेले परफॉर्मेंस करने लगी, अकेले ही गाने लगी और अकेले ही बजाने लगी। At the end of her 3 year course, और जैसे ही इसका 3 साल का कोर्स पूरा होता है, she had captured most of the top awards. Evelyn Glennie को उस समय के संगीत के जितने भी टॉप अवार्ड्स थे वो मिल चुके थे। ठीक है, पांचवा paragraph, and for all this, और इन सारी चीजों के लिए Evelyn won't accept any hint of heroic achievement. Evelyn का ये मानना नहीं है कि कुछ चमत्कार सा हो गया, कुछ हीरो जैसा हो गया कि मैं अचानक से सब कुछ सीख गई। उनका कहना था कि इफ यू वर्क हार्ड, अगर तुम कड़ी मेहनत करोगे, and know where you are going, और अगर तुम ये जानते रहोगे कि तुम्हें कहाँ जाना है, यू विल गेट देयर, तुम वहां पहुंच जाओगे। And she got right to the top, और वो भी Evelyn Glennie भी पहुंच गई सबसे ऊपर, right to the top, the world's most sought after multi percussionist, मतलब दुनिया की सबसे ज्यादा सॉट आफ्टर मतलब मांग की जाने वाली मल्टी परक्यूशनिस्ट, अलग अलग, अ, इंस्ट्रूमेंट्स को बजाने वाली और सबसे ज्यादा पब्लिक जिसकी डिमांड करती थी, एक ऐसी म्यूजिशियन बन चुकी थी with a mastery of some thousand instruments. बाप रे, लगभग लगभग हजार इंस्ट्रूमेंट, हजार म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स ये बजा सकती थी। एंड हैक्टिक इंटरनेशनल शेड्यूल, और सबसे बिजी शेड्यूल था इनका, दुनिया भर में इनके परफॉर्मेंसेज होते थे और पूरा दिन बिजी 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 ही रहता था। और सिक्स्थ पैराग्राफ हम अगले पार्ट में पढ़ेंगे, तो कहानी में आगे क्या होता है जानने के लिए अगला पार्ट जरूर देखिए। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।